नमस्कार दोस्तों मैं देव साहनी और आपका स्वागत है देव जी टेक्निकल चैनल में चैनल के साथ चले बीना वक्त वाई वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि यह जो देव साहनी टेक्निकल चैनल है इसकी कहानी कहां से सुरू होती है तो इसकी कहानी सन 2016 से नौंबर महीने से सुरू होती है जब मैं MCA से पोस्ट ग्रेजवेशन कंप्लीट कर रहा था तो उच टाइम मेरे दिमाग में एक ख्याला है कि मुझे भी यूटूबर काम करना है औरों की तरफ हेमस होना है उच टाइम कुछ गीने चुने यूटूबर यूटूबर पर काम करते थे जैसे कि dharman sir my smart support से एकता मैं क्या कैसे चैनल से और technical guru जी, technical guru जी चैनल से तो दोस्तो इन सारे यूटूबर को देखकर मैं भी इंस्पायर हुआ और यूटूबर चैनल बना डाला जिसका नाम था बिंदास सीखिये जी हाँ दोस्तो देव साहनी टेक चैनल जो आज आपके सामने है इसका नाम सुरू में बिंदास सीखिये रखा गया था ताकि आप लोग को मैं कोई भी नॉलेज दूँ तो वो बिंदास तरीके से दूँ तो इसके बारे में मैं आपको और डीटेल से बताओंगा तो चलिए और भी जान लेते हैं तो दोस्तो मैं आपको बता दूँ कि मैंने अपने चैनल का नाम सुरू में बिंदास सीखिये इसलिए रखा था ताकि मैं आपको कोई भी नॉलेज बिंदास तरीके से समझा सकूँ सिखा सकूँ तो दोस्तों मैंने अपने चैनल का नाम बिंदा सीखे रखा था इसलिए और दोस्तों मैं अपने चैनल पर टेकनलोजी से रेटेड वीडियो अपलोड करता था ताकि आप लोगों को छोटी मोटी टेकनलोजी से रेटेड प्रॉलम का सल्यूसर मिल सके और दोस्तों मैं आपको बता दू कि उष्ट है मेरे पास ना ही कोई कैमरा था ना ही कोई माइक था जिसकी वाज़र से मैं कोईभी फेसके ज्कैम वीडियो नहीं बना पा रहा था सबस्क्राइबर तक तो सब कुछ ठिक ठक था लेकिन मेरे चैनल के नाम को लेकर मेरे दिमाग में हमेशा confusion बना रहता था क्योंकि दोस्तों जब मैं अपने चैनल का नाम बिंदा सीखे टाइप करके यूटूब के सर्च बार में सर्च करता था तो उसमें जो सर्च लिस्ट आती थी उसमें कुछ और ही सिखाई जाने वाली वीडियो होती थी तो दोस्तों इससे मैं काफी confuse हो जाता था क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल बिंदा सीखे पर टेक्नोलोजिस रेटेड वीडियो डालता था लेकिन जब यूटूब पर सर्च किया जाता था तो कुछ और ही सिखाई जाने वाली वीडियो आती थी यूटूब की तरफ से और वहाँ पर जो है कुछ और ही सिखाई जाने वाली वीडियो सो की जा रही है तो दोस्तों मैंने फाइनली डिशाइड किया कि मुझे अपने चैनल का नाम चेंज कर देना चाहिए तो दोस्तों मैंने काफी लोगों से सला लिया कि चैनल का नाम क्या रखना चाहिए तो मैंने काफी लोगों से पूछ कर जानकारिया पराप्त की तो दोस्तों इतना सब कुछ होने के बाद फैनली मैंने डिसाइड किया चैनल के नाम रख दूंगा तो दोस्तों मैंने अपने नाम के आगे जी लगाया उसके बाद टेक्निकल अएड कर दिया तो दोस्तों फैलिशनाल आपको मेरा नाम जो है देव जी Eco चैनल देखने को मिला होगा आप जो मेरे चैनल पर facecam video upload करने लगा था और देर दिर मेरे चैनल पर views भी आने लगे थे तो दोस्तों इस तरह से बिंदाज सीखे चैनल को change करकर मैंने अपने चैनल का नाम देव जी टेकनल रखा और देव जी टेकनल चैनल पर मैं फिलाल एक साल से काम कर रहा हूं आप जो मेरे चैनल प उन लोगों को ये तो नहीं लग रहा है कि मैंने कहीं एटिट्वीट में आकर अपने नाम के आगे जी लगाया है क्योंकि दोस्तों मेरा नाम देव सानी है और मेरे चैनल का नाम देव जी टेकनल रखा था तो मुझे लग रहा था कि लोग मुझे एटिट्वीट वाला समझ कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा हैं तो दोस्तों फाइलि मैं अपने नाम को लेकर काफी जाधा कंफ्यूज था देव जी टेकनल नाम को लेकर क्योंकि दोस्तों इसमें देव जी जो था उसम तो दोस्तों काफी ज़्यादा confusion होने के बाद और मेरे सब्सक्राइबर भी काफी तेजी से बढ़ चुके थे मेरे चैनल भी verify कर दिया गया था YouTube की तरफ से तो इसमें नाम चेंज करना काफी ज़्यादा मुश्किल था लेकिन फिर मैंने आप लोग की हेल्प करने के रिए डिसाइड किया कि मैं अपने चैनल का नाम जरूर चेंज करूंगा तो दोस्तों मैंने काफी लोगों से सलाव फिर से लिया और फिर से मुझे इस तरह से देख सकते हैं इस्क्रीन प्राप को दिखाए देगा और इस तरह से आप देवसाहानी टेक चैनल को यूटूपर सेर्च करके आसानी से मुझे फाइंड कर सकते हैं तो आपको स्क्रीन पर लिंक दिख रही होंगी फेस्बुक ट्यूटर और इंस्टाग्राम की आप मुझे जो है सोसल साइट पर भी फॉलो कर सकते हैं जो कि मेरा यूजर आइड देवसाहनी टेक तो दोस्तों अब मैंने अपने चैनल का नाम देव जी टेकनिकल से बदल कर देवसाहनी टेक रख दिया यदि आप लोग मुझे यूटूपर सर्च करना चाते हैं तो चैनल का लोगो दिखाए देगा मैं सिलोर प्ले बटन लेकर आपको लोगो में दिखाए दूँगा तो दोस्तों यदि आपको मुझे यूटूपर सर्च करना चाते हैं तो अब आपको जो है देवसाहनी टेक के नाम से मैं यूटूपर देखने को मिलूँगा तो दोस्तो इस तरह से मैंने अपने चैनल का नाम सबसे पहले बिंदा सीखे रखा था उसके बाद कुछ confusion होने की वज़े से मैंने अपने चैनल का नाम चेंजे करके देवजी टेकनल रख दिया finally दोस्तो मैंने अपने चैनल का नाम देवजी टेगनल से बदलकर देवसाहनी टेक रख दिया है तो दोस्तो ऐदिया मुझे यूटूपर सर्च करना चाहते हैं तो आपको यूटूपर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है देवसाहनी टेक और आपको सबसे उपर मेरे चैनल का नाम और चैनल का लोगो दिखाई देगा तो दोस्तों अब आप लोगों को चैनल का नाम चेंज करने का रीजन पता चल गया होगा कि मैंने अपने चैनल का नाम क्यों चेंज करने का रीजन क्या था तो दोस्तों अब मैं आपको बता दूँ कि चैनल का नाम चेंज करने से मुझे क्या फायदा और क्या नुकसान हुआ है तो चली देख लेते हैं तो दोस्तों सबसे कले मैं आपको नुकसान के बारे में बता दूँ कि चैनल का नाम बदलने से आपके चैनल को क्या नुकसान हो सकता है तो दोस्तों मैं आपको बता दो कि जो मेरा देवजी टेक्नियल चैनल था इस पे मैंने 2,00,000 से ज़्यादा सब्सक्राबर गेंड किया था और मेरे चैनल को वेरिफाई कर दिया गया था यूटूब की तरफ से जो कि आपका चैनल का नाम वेरिफिकेशन हो जाता है यूटूब की तरफ से तो यदि आप अपने चैनल का नाम चेंज करते हैं तो आपके चैनल के नेम के आगे से ब्लू टिक हटा दिया जाता है यूटूब की तरफ से ये YouTube की policy में है कि यदि आप अपने चैनल का नाम बदलेंगे यदि आप एक लाग सब्सक्राइबर कम्प्लीट कर लिए है और आपका चैनल का नाम verification badge मिला हुआ है तो आपके चैनल का नाम बदलने से आपके चैनल के name के आगे से verification badge हटा दिया जाएगा लेकिन दोस्तों इसमें आपको भबरानी की कोई ज़रोत नहीं है यदि आप अपने चैनल का नाम change करना चाहते हैं एक लाग सब्सक्राइबर के बाद भी और आपके चैनल के नाम के आगे से blue tick खड़ गया है तो इसके लिए आपको YouTube creator support team से बात करना होगा और region बताना होगा और आपके चैनल को फिर से verify किया जाएगा और चैनल को verify करने के बाद आपके चैनल के name के आगे फिर से blue tick दे दिया जाएगा जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे चैनल के नाम के आगे देव सहानी टेक चैनल के नाम के आगे blue tick फिर से मिल चुका है और मेरा channel फिर से YouTube की team की तरफ से verify कर दिया गया है तो दोस्तों इस तरह से जो है एक नुकसान हो सकता है यदि आप अपना एक लाख सब्सक्राइबर के बाद अपने channel का नाम बदलते हैं और दोस्तों अब फायदा की बात करें तो सबसे बड़ा फायदा यह हुआ है मेरे channel का नाम change करने से कि अब आप मुझे YouTube पर केवल मेरे नाम से search कर सकते हैं केवल देव साहनी टाइप करके आप अगर मुझे YouTube पर search करेंगे तो मेरे channel का नाम और मेरे channel का logo आपको देखने को मिल जाएगा मेरे video भी आपको देखने को मिल जाएगे तो दोस्तों अब सबसे बड़ा फायदा था मेरे channel का नाम change करने को लेकर क्योंकि मेरे channel का नाम देव साहनी टेक YouTube की तरफ से verify कर दिया गया है और अब आप मुझे देव साहनी के नाम से भी अगर YouTube पे सर्च करते हैं तो आपको सबसे उपए मेरे चैनल का लोगो और चैनल का नाम देखने को मिलेगा तो दोस्तों ये सबसे बड़ा फायदा हुआ है मेरे चैनल को चैनल नाम बदलने से तो दोस्तों अब आप मुझे यूटूब पर केवल देव साहनी टाइप करके भी सर्च कर सकते हैं तो सबसे उपए मेरे चैनल का लोगो और चैनल का नाम दिखाई देगा तो दोस्तों ये फायदा और नुक्सान हुआ था चैनल का नाम बदलने को लेकर तो दोस्तों अब आपको इस वीडियो में आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे कि मैंने अपने चैनल का नाम क्यों चैनल का नाम चैनल करने के पीछे रिजन क्या थे और चैनल का नाम चैनल करने से मुझे क्या फायदा और नुक्सान हुए तो दोस्तों अगर आपको एवीडियो पसंद आया तो अपने वीडियो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों साथ सेर किजीए ताक हो लोग भी अपनी कन्ट्यूज़न को दूर कर सके तो दोस्तों उम्मिद करते हैं कि आज के वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो फिल्स इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेयर कीजिए और दोस्तों यदि आपने देवसाहनी टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको वीडियो को नीचे लाल गले के सब्सक्राइब बिटन दिखायते गीओं अब हमें क्लिक किईए देव साहनीट चनल को जो सब्सक्राइब पिजीए और सपोट किजिए देव साहनीट चनल को तो दोस्तों मिलते हमने अगले वड्यमें एक लेतेश केगोल यह रेटेड वीडियो लेकर तत्त किलब जहां पर रहें देखते रहें, सीखते रहें, अच्छी सोच रखते रहें, जहिंद बंदे मात्रा